हेलो एंड welcome दोस्तों, मैं रोहित सिंह आप सबका welcome करता हूं अपने YouTube channel sky education में। तो फ्रेंड्स, आज मैं बात करूंगा नंबर सिस्टम, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है एग्जाम के अंदर, या फिर रेलवे हो या तो SSC हो। जैसा कि आपके सामने स्क्रीन पर जो क्वेश्चन दिखाई दे रहा है, इस तरह का इस तरह का क्वेश्चन SSC के एग्जाम में या फिर रेलवे के एग्जाम में कम से कम एक नंबर का क्वेश्चन पूछा ही पूछा जाता है, जो कि देखने में तो डिफिकल्ट लगता है, लेकिन इसको सिर्फ और सिर्फ दो सेकेंड में आंसर आप निकालेंगे, आप खुद निकालेंगे सिर्फ और सिर्फ दो सेकंड में। वीडियो को कंप्लीट देखिए। सबसे पहले मैं इस क्वेश्चन का बेसिक बताऊंगा, उसके बाद ट्रिक बताऊंगा जिसके माध्यम से आप दो सेकंड में आंसर ला सकते हैं। ठीक है, बिल्कुल हंसते हंसते बनाएंगे इस क्वेश्चन को। तो चलिए आज का क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। पाँच छः क्वेश्चन है, उसका लास्ट में एक क्वेश्चन आपको दिया जाएगा, उसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। देखिए फर्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे, ऐसा मत सोचिएगा कि इजी क्वेश्चन है। इजी क्वेश्चन देखकर यहाँ से छोड़कर स्टूडेंट्स चले जाएंगे, फिर दूसरे वीडियो पे जाएंगे, फिर ऐसे ही देखेंगे एक दो क्वेश्चन छोड़कर चले जाएंगे। कहीं भी देखिए वीडियो कंप्लीट देखिए, तभी कुछ सीखने का मौका मिलेगा। ठीक है, देखिए सबसे पहले मैं इसका बेसिक बताता हूँ। Under root of six plus under root of six plus under root of six dot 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 कहाँ तक गया है, not defined तक गया है। ध्यान से देखिए, सबसे पहले मैं बेसिक बताता हूँ, बिल्कुल ही बोरिंग मत फील कीजिएगा, थोड़ा बर्दाश्त कर अगर देख लेते हैं पूरा वीडियो तो बहुत ही फायदा होने वाला है। ठीक है, सबसे पहले अगर ये जो भी दिया हुआ है इसको अगर मैं x मानता हूँ तो x बराबर में under root of six plus में under root of six plus में अंडर रूट ऑफ सिक्स, इस तरह से कहाँ तक गया है, not defined तक गया। ठीक है, अगर मैं यहाँ से इधर कर देता हूँ और फिर यहाँ से देखता हूँ तो फिर से x की वैल्यूज दिखाई दे रही है, जिसको मैंने x माना था, फिर से यहाँ पे दिखाई दे रहा है not defined तक। तो यानी x, तो यहाँ पे x बराबर में अंडर रूट ऑफ सिक्स और प्लस में x कर सकता हूँ। अगर दोनों तरफ स्क्वायर करते हैं तो यहाँ पे x x square बराबर में सिक्स प्लस में x कर सकता हूँ। देखा जाए ध्यान से तो x x square और इसको x को इधर ले जाते हैं तो माइनस एक्स और फिर माइनस में सिक्स बराबर में कितना हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। अब ध्यान से देखा जाए तो क्वाड्रेटिक इक्वेशन बन गया। क्वाड्रेटिक इक्वेशन क्या होता है, a x square plus b x और प्लस सी बराबर में जीरो। फिर यहाँ पे बीच में प्लस हो या फिर माइनस हो कोई फर्क नहीं पड़ता, क्वाड्रेटिक इक्वेशन बन गया। ठीक है, तो ध्यान से देखा जाए तो क्वाड्रेटिक इक्वेशन को कैसे सॉल्व करते हैं, ये लास्ट वाली सी की वैल्यू और ए की वैल्यू को मल्टीप्लाई करते हैं, ये जो आता है माइनस सिक्स एक्स स्क्वायर आता है, और यहाँ पे बीच में प्लस करना है या फिर माइनस करना है, प्लस या माइनस करने पर माइनस एक्स आना चाहिए और मल्टीप्लाई करने पर minus six x x square आना चाहिए। तो क्या करेंगे इसको ध्यान से देखिए, तीन और दो में इसको ब्रेक करते हैं तो यहाँ पे एक्स एक्स स्क्वायर तो एज it is रहने देंगे, ठीक है, और यहाँ पे क्या करेंगे कि प्लस में टू एक्स और माइनस में थ्री एक्स करते हैं तो यहाँ पे टू एक्स में से थ्री एक्स माइनस करेंगे तो माइनस एक्स आ जाएगा, ये कंप्लीट हो गया। और दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे तो माइनस में सिक्स एक्स एक्स स्क्वायर आ जा रहा है और फिर माइनस में सिक्स है तो माइनस में सिक्स बराबर में यहाँ पे जीरो हो जाएगा। इसको देखा जाए, इधर में करते हैं, स्क्रीन थोड़ा छोटा है, यहाँ से एक्स कॉमन ले लिया जाए तो यहाँ पे बच जाएगा एक्स प्लस में टू, एक्स कॉमन ले लिया जाए तो एक्स प्लस में टू, और यहाँ पे माइनस में थ्री कॉमन ले लिया जाए तो एक्स प्लस में टू बच जाएगा। माइनस में थ्री कॉमन ले लिया जाए तो एक्स प्लस में टू बच जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए एक्स प्लस टू और एक्स प्लस टू कॉमन है, ठीक है, x plus two x plus two common है, तो यहाँ पे क्या करेंगे कि एक्स प्लस टू और एक है एक्स माइनस में थ्री, एक्स प्लस टू मैंने कॉमन ले लिया और एक्स माइनस में थ्री बराबर में जीरो, तो एक्स की वैल्यू माइनस टू आ सकता है या फिर एक्स की वैल्यू थ्री आ सकता है। एक्स की वैल्यू या तो माइनस टू आ सकता है या तो एक्स की वैल्यू थ्री आ सकता है। तो यहाँ से ध्यान से देखा जाए क्वेश्चन में कहीं पे आपको माइनस दिखाई दे रहा है, क्वेश्चन में कहीं पे माइनस दिखाई नहीं दे रहा है, इसका मतलब इसका आंसर जो होगा वो माइनस में आने की संभावना ही नहीं बन सकता, कोई सवाल ही नहीं बन सकता कि माइनस आएगा आंसर में, ठीक है। तो हमेशा पॉजिटिव आंसर होगा क्योंकि कहीं भी माइनस दिखाई नहीं दे रहा है, तो हमेशा पॉजिटिव यानी एक्स की वैल्यू कितना हो जाएगा थ्री, इसका राइट आंसर कितना हो जाएगा थ्री आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए इसका ट्रिक मैं बताता हूं जिसको सिर्फ और सिर्फ दो सेकंड में कर सकते हैं। थोड़ा बर्दाश्त करके वीडियो को कंप्लीट देख लीजिए, बहुत ही बेहतर फायदा मिलेगा आपको इस वीडियो से। बेसिक सीखने को मिल जाएगा, किसी स्टूडेंट्स को सिखाने का मौका मिल जाएगा आपको, ट्रिक भी सीखने का मौका मिल जाएगा, कैसे ट्रिक आता है, ठीक है। देखिए इसका ट्रिक मैं बताता हूँ। इसका ट्रिक जो होता है, सबसे पहले इसका फॉर्मूला भी ध्यान से देख लीजिए, तब तो तीन मेथड हो गया, एक बेसिक, एक फॉर्मूला और एक ट्रिक, ठीक है। सबसे पहले इसका फॉर्मूला क्या होता है, x की वैल्यू निकालने का फॉर्मूला था under root of four x plus में फोर एक्स प्लस में वन और रूट के बाहर में प्लस वन अपॉन में टू। अब ध्यान से देखा जाए यहाँ पे प्लस वन कब देंगे, जब क्वेश्चन में आपको प्लस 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 दिखाई दे इस तरह से और नॉट डिफाइंड तक रहे तो बाहर में प्लस वन दे देंगे। अगर क्वेश्चन में माइनस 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 दिखाई दे तो बाहर में माइनस वन और बीच का ये जो है, बीच का ये यही रहेगा, बीच का ये जो आपको दिखाई दे रहा है यही रहेगा। तो चलिए इस पर बैठाते हैं कैसे होगा। अंडर रूट ऑफ फोर और एक्स की वैल्यू कितना है सिक्स है और प्लस में वन और बाहर में है प्लस वन अपॉन में टू। ध्यान से देखा जाए तो छः चौक चौबीस और एक पच्चीस, तो रूट में पच्चीस और बाहर निकालेंगे तो पाँच और प्लस में एक और अपॉन में दो, या पाँच एक छः, छः बटा में दो, यानी इसको काटेंगे तो कितना आंसर आ जाएगा, थ्री आंसर आ जाएगा। ये तो फॉर्मूला से हो गया, राइट आंसर थ्री आएगा। अब इसको शॉर्ट से बिल्कुल देखते ही क्वेश्चन को कर सकते हैं एक से दो सेकेंड में। भैया देखिए यहाँ पे सिक्स है तो सिक्स को ऐसे दो फैक्टर को में तोड़ना है, सिक्स को ऐसे दो फैक्टर में ब्रेक करना है जिसके बीच यानी दोनों अंक के बीच डिफरेंट वन का हो। जैसे में छः है तो इसको दो अंक में ब्रेक करेंगे, दो फैक्टर में ब्रेक करेंगे तो या तो टू और थ्री में ब्रेक हो सकता है, टू और थ्री में ब्रेक हो सकता है, और टू थ्री में ब्रेक होगा तो यहाँ पे अंतर भी वन आ रहा है। दोनों अंक में जो ब्रेक करेंगे उसका अंतर भी एक होना चाहिए, ठीक है। तो अंतर भी एक है और इसमें ब्रेक कर दिए। अब यहाँ पे क्वेश्चन में प्लस दिखाई देगा, क्वेश्चन में आपको प्लस दिखाई देगा तो बड़ा वाला आंसर हो जाएगा, और क्वेश्चन में आपको अगर माइनस दिखाई दे तो छोटा वाला आंसर हो जाएगा। यहाँ पे क्वेश्चन में प्लस दिखाई दे रहा है तो बड़ा वाला आंसर यानी थ्री, तो राइट आंसर कितना हो जाएगा, थ्री आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। बेसिक भी समझा दिए, फॉर्मूला क्या होता है उसको भी समझा दिए, ट्रिक क्या होता है उसको भी मैंने समझा दिया। अगर फैक्टर नहीं टूटता है तो डायरेक्ट फार्मूला लगा दिए, बेसिक करने की कोई जरूरत नहीं। मैं आपको आंसर मिला दिया हूँ, समझा दिया हूँ ताकि किसी बच्चे को समझा सकते हैं, आप पढ़ा सकते हैं, ठीक है, इसलिए मैं बेसिक बता दिया हूँ। फार्मूला आपको अप्लाई करना है जहाँ पे फैक्टर नहीं ब्रेक हो सकता है और जहाँ पे फैक्टर ब्रेक हो सकता है वहाँ पे जल्दी से आसानी से निकाल सकते हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। ये भी क्वेश्चन ईजी है। अब मैं ट्रिक ही बताता हूँ, बेसिक तो एक बार बता दिया, फार्मूला बता दिया, फार्मूला भी लगा सकते हैं, ट्रिक भी लगा सकते हैं। ट्रिक यहाँ पे थ्री और फोर में ब्रेक करते हैं, थ्री फोर में ब्रेक करते हैं तो यहाँ पे क्वेश्चन में हमें माइनस दिखाई दे रहा है, क्वेश्चन में हमें माइनस दिखाई दे रहा है, इसका मतलब छोटा वाला आंसर थ्री हो जाएगा, थ्री आपका राइट आंसर होगा। क्वेश्चन में माइनस दिखाई दे तो छोटा वाला आंसर होगा और क्वेश्चन में प्लस दिखाई दे तो बड़ा वाला राइट आंसर हो जाएगा। चलिए इसको फार्मूला से करते हैं, बेसिक से नहीं करेंगे क्योंकि वीडियो बहुत ज़्यादा लंबा हो जाएगा। मैं सोचता हूँ छोटा वीडियो में बहुत कुछ सीखने को मिल जाए। फार्मूला क्या होता है कि under root of four x plus में वन, और यहाँ पे क्वेश्चन में आपको माइनस दिखाई दे रहा है ना, तो बाहर में माइनस वन अपॉन में टू कर देना है। अंडर रूट ऑफ फोर और एक्स की वैल्यू है बारह और प्लस में वन और बाहर में माइनस में वन अपॉन में टू। यहाँ पे देखा जाए तो बारह चौक अड़तालीस एक उनचास, रूट में उनचास और उन रूट को रूट से बाहर उनचास को निकालेंगे तो यहाँ पे सात हो जाएगा और माइनस में एक अपॉन में टू, सात में से एक जाएगा तो छः और बटा में दो, छः बटा दो कितना हो जाएगा तीन, यानी यहाँ पे राइट आंसर कितना हो जाएगा तीन। मैंने अभी ट्रिक से भी बताया, फॉर्मूला से भी बताया। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। नेक्स्ट टाइप का क्वेश्चन ध्यान से देखिए, नेक्स्ट टाइप का क्वेश्चन तो है नहीं। यहाँ पे क्या है कि यहाँ पे फैक्टर टूट नहीं सकता, फैक्टर में ब्रेक नहीं कर सकते, तो इस डायरेक्ट फार्मूला से बनाइए। डायरेक्ट फार्मूला से under root of four x और प्लस में वन और यहाँ पे प्लस में वन अपॉन में टू, क्योंकि यहाँ पे प्लस है तो इसलिए मैंने बाहर प्लस वन अपॉन में टू ले लिया, ठीक है। यहाँ पे देखा जाए तो उन्नीस, उन्नीस से चार में मल्टीप्लाई करेंगे तो उन्नीस चौक छिहत्तर और प्लस में वन यानी रूट छिहत्तर और प्लस में वन, सॉरी रूट सतहत्तर और प्लस में वन अपॉन में टू, राइट आंसर हो जाएगा उन्नीस चौक छिहत्तर और प्लस में वन अपॉन में टू, यानी रूट छिहत्तर रूट सतहत्तर और प्लस में वन अपॉन में टू हो जाएगा। यहाँ पे उन्नीस चौक छिहत्तर और प्लस में वन करेंगे तो रूट सतहत्तर हो जाएगा और प्लस में वन अपॉन में टू राइट आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन ध्यान से देखिए, बहुत ही बेहद ट्रिक है इसका। रूट में आपको जो भी दिखाई दे रहा है ना, रूट में जो भी दिखाई दे रहा है और नॉट डिफाइंड तक है, तो जो भी रूट में दिखाई दे रहा है अंक वही आपका राइट आंसर, यानी पांच ही आपका राइट आंसर हो जाएगा। पांच आपका राइट आंसर, सीधी सी बात है। अगर रूट में आपको रूट छः रूट छः रूट छः इस तरह से दिखाई दे, रूट चार रूट चार रूट चार इस तरह से दिखाई दे, दे रूट तीन रूट तीन रूट तीन इस तरह से दिखाई दे और नॉट डिफाइंड तक रहे तो राइट आंसर आपका जो भी अंक दिया होगा वही आपका राइट आंसर, यानी राइट आंसर यहाँ पे पांच हो जाएगा। अब इसका बेसिक थोड़ा बता देता हूँ ताकि आपको कोई कंफ्यूजन ना रहे कि हाँ कैसे हो सकता है। देखिए ध्यान से, अगर मैं ये सारे नंबर को एक्स मानता हूँ तो root five, root five, root five इस तरह से नॉट डिफाइंड तक गया है, ठीक है। यहाँ से देखा जाए तो अगर एक रूट फाइव को अगर इधर ले लेता हूँ, फिर से यहाँ पे देखा जाए तो ये फिर एक्स की वैल्यू दिखाई दे रहा है, नॉट डिफाइंड तक है भाई, ये तो कभी सीमित लिमिट है नहीं, ठीक है। तो फिर से ये x की वैल्यू, तो x बराबर में अंडर रूट ऑफ फाइव और यहाँ पे x कर सकते हैं। अगर दोनों तरफ स्क्वायर किया जाए तो x x square बराबर में फाइव और इंटू में x हो जाएगा, क्योंकि स्क्वायर से रूट खत्म हो जाएगा। यहाँ x x x square है और यहाँ पे x है, तो एक x से x x cancel out हो सकता है, तो x की वैल्यू यहाँ पे कितना हो जाएगा, फाइव आपका राइट आंसर हो जाएगा। अब x की वैल्यू फाइव आ जाए आ गया तो वो फाइव आपका राइट आंसर हो जाएगा, क्योंकि ये सारी वैल्यू को हम x माने थे, इसलिए x की वैल्यू फाइव तो इसका भी वैल्यू फाइव। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। ये देखिए, ये क्वेश्चन लाजवाब क्वेश्चन है, देखिए ध्यान से। इससे पहले वाले में नॉट डिफाइंड तक था तो उसका राइट आंसर जो अंदर में था, रूट में था, वही आंसर हो गया था। लेकिन यहाँ पे नॉट डिफाइंड तक नहीं है भैया, यहाँ पे लिमिट है, इसलिए यहाँ पे रूट ग्यारह आंसर यानी ग्यारह आंसर नहीं हो सकता है। यहाँ पे कॉन्सेप्ट दूसरा लगेगा, ध्यान से देखिए। जितना बार अंडर रूट में रहेगा, जितना बार कोई भी अंक रहेगा, चाहे अंक कोई भी रहे और लिमिट रहे, नॉट डिफाइंड तक ना रहे, लिमिट रहे, तो क्या करेंगे उसको सबसे पहले टू लिख लेंगे। और जितना बार रहेगा, जितना बार रहेगा तो यहाँ पे कितना बार आपको दिखाई दे रहा है, कितना बार आपको दिखाई दे रहा है, एक दो तीन चार पाँच छः, छः बार दिखाई दे रहा है, तो दो के पावर छः कर देंगे, दो के पावर छः कर देंगे, तो दो के पावर छः कितना हो जाएगा, दो के पावर छः हो जाएगा आपका चौंसठ। तो दो के पावर चौंसठ तो यानी तिरसठ बटा चौंसठ सबसे पहले आपको लिख लेना है, तिरसठ बटा चौंसठ लिख लेना है। और यहाँ पे क्या करना है, तिरसठ बटा चौंसठ तो मैंने लिख लिया, और दो के जगह पर क्या करेंगे कि जो भी संख्या है ना आपका ग्यारह है, तो ग्यारह के पावर तिरसठ बटा चौंसठ आपका राइट आंसर हो जाएगा। ग्यारह के पावर तिरसठ बटा चौंसठ आपका राइट आंसर है। फिर से ध्यान से देखिए, फिर से ध्यान से देखिए, नहीं समझ में आया फिर से समझाएंगे। यहाँ पे क्या किया मैंने कि जो भी संख्या रहे उसको टू के पावर सबसे पहले काउंट कर लेंगे, एक दो तीन चार पाँच छः बार है तो छः बार तो दो के पावर छः करेंगे तो दो के पावर छः आता है चौंसठ, तो दो के पावर छः चौंसठ आता है, तो जो भी संख्या रहेगा उसके पावर चौंसठ कर देंगे। जो भी संख्या यहाँ पे ग्यारह है तो ग्यारह के पावर मैंने चौंसठ कर दिया, और जस्ट इसमें से एक माइनस करके, जस्ट इसमें से एक माइनस करके ऊपर में लिख देना है, यानी ग्यारह के पावर तिरसठ बटा चौंसठ आपका राइट आंसर हो जाएगा। ग्यारह के पावर तिरसठ बटा चौंसठ आपका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। बहुत ही बेहद ट्रिक है, सिर्फ एक से दो सेकंड में आंसर ला सकते हैं, उससे ज़्यादा आपका टाइम लगेगा नहीं। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। ये क्वेश्चन बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, देखिए ध्यान से।
इसका एक ही मात्र फार्मूला है, उसको ध्यान रखिए। अगर बेसिक में समझाना स्टार्ट कर दूं ना तो यहाँ पे स्क्रीन कितना बार स्क्रीन बढ़ेगा, यहाँ पे 10 से 12 बार स्क्रीन बढ़ेगा, 10 से 12 बार स्क्रीन। और बोर्ड पे मैं बताना चाहूँ तो एक बोर्ड तो कंप्लीट बढ़ ही जाएगा, ठीक है। इसलिए मैं इसका डायरेक्ट फार्मूला बता देता हूँ। आपको ध्यान से देखा जाए तो एक प्लस है, एक माइनस है, एक प्लस है और एक माइनस है, इस तरह से ऑल्टरनेट चल रहा है, प्लस माइनस प्लस माइनस, और अंत तक कहाँ तक गया है, नॉट डिफाइंड तक गया है। तो इसका एक फॉर्मूला होता है under root of four x minus में three, under root of four x minus में थ्री और बाहर में प्लस में वन अपॉन में टू। अभी ये ध्यान रखना है यहाँ पे कि प्लस वन कहाँ पे अप्लाई करेंगे, तो फर्स्ट बार में अगर प्लस होता है, अगर फर्स्ट बार में प्लस रहेगा तो यहाँ पे प्लस वन अप्लाई करेंगे, फर्स्ट बार में अगर माइनस रहे तो यहाँ पे माइनस वन अप्लाई करेंगे। इससे नेक्स्ट वाली क्वेश्चन इसी टाइप का देखेंगे जो कि फर्स्ट बार में माइनस है, उसका आंसर आपको कॉमेंट बॉक्स में बताना है, ठीक है। तो ये फॉर्मूला पर चलिए ड्राइव करते हैं, रखते हैं। यहाँ पे अंडर रूट ऑफ फोर है तो फोर और एक्स की वैल्यू है फोर और माइनस में थ्री और प्लस में वन, क्योंकि फर्स्ट बार में प्लस है तो प्लस में वन रखेंगे, अपॉन में टू। यहाँ पे देखा जाए तो चार चौक सोलह और सोलह में से तीन जगह तो रूट तेरह, तो रूट तेरह और प्लस में वन और अपॉन में टू आपका राइट आंसर हो जाएगा। रूट तेरह प्लस वन अपॉन में टू आपका राइट आंसर, जो कि इतना जल्दी कर सकते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन मैं नहीं बताऊंगा, इसी से मिला हुआ क्वेश्चन है, आपको उसका आंसर कमेंट बॉक्स में बताना है ताकि मुझे भी मालूम चले। वीडियो आप कंप्लीट देखें, आप कुछ सीख पाए इस वीडियो से। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे, इसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। ध्यान से करना है इस क्वेश्चन को। यहाँ पे फर्स्ट बार में माइनस है, सेकंड बार में प्लस है, ठीक है ना। तो फर्स्ट बार में माइनस है तो इसका फॉर्मूला मैंने पहले ही बता चुका है। इससे पहले वाले क्वेश्चन में जो मैंने बताया कि वहाँ पे बाहर में केवल और केवल माइनस वन कर देना है और कुछ चेंजिंग नहीं करना है। इसका आंसर आप कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कॉमेंट जरूर करें, क्योंकि आपका एक लाइक और एक कॉमेंट ही हमें आगे की ओर मस्त मस्त वीडियो बनाने के लिए मोटिवेट करता है। क्योंकि मैं एग्जाम से रिलेटेड, एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही इंपॉर्टेंट ट्रिक्स एंड कॉन्सेप्ट का मैथ्स और रीजनिंग का वीडियो बनाऊंगा और अपलोड करूंगा। अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं की तो सब्सक्राइब कर साथ में नोटिफिकेशन बेल को प्रेस कर ले, क्योंकि मैं इसी तरह का ट्रिक्स एंड टिप्स का वीडियो लेकर आता रहता हूं। तो चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय बाय, टेक केयर, अपना प्यार देते रहिए।